नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। रुद्राक्ष की माला धारण करने से हमें कौन-कौन से लाभ होते हैं, तो इसी के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। रुद्राक्ष की माला धारण करने का सबसे बड़ा लाभ ये होता है कि इसको पहनने से हमारे आसपास एक सकारात्मक ऊर्जा, कहते हैं सकारात्मक ऊर्जा निवास करती है, साथ ही एक सुरक्षा का चक्र बन जाता है। अमेरिकी वैज्ञानिकों ने एक शोध के बाद पाया है कि रुद्राक्ष की माला पहनने से व्यक्ति के चारों ओर सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, जिससे व्यक्ति के मन मस्तिष्क में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है, जिससे उसके शरीर में कुछ ऐसे रसायनों का उत्सर्जन होता है जिससे उसे सुरक्षा की भावना पैदा होती है। अधिकांश लोग ये मानते हैं कि भगवान शिव का संबंध दूर दूर तक लक्ष्मी से नहीं है। शिव वैराग्य के देवता हैं, लेकिन ये बात पूरी तरह सही नहीं है। रुद्राक्ष की माला के जरिए भगवान शिव से लक्ष्मी की प्राप्ति की जा सकती है। 108 रुद्राक्ष की माला को यदि सोने की कैप में जड़वा कर पहना जाए और साथ में प्रतिदिन शिव तांडव स्तोत्र का पाठ किया जाए तो अचूक लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। रुद्राक्ष सामान्य बीमारियों में लाभ देता है, ये बात तो सभी जानते हैं, लेकिन ये लाइलाज रोगों से भी हमारी रक्षा करता है। रुद्राक्ष की माला हमेशा गले में धारण करने से कैंसर जैसे जानलेवा रोग से भी हमें बचाया जा सकता है। जिन लोगों को कैंसर नहीं है उन्हें कैंसर कभी नहीं होगा, और जिन्हें हो गया है यदि वे रुद्राक्ष की माला धारण, धारण करें तो कैंसर के सेल्स नष्ट हो जाते हैं। साथ ही हृदय रोगों से भी बचाव होता है। भूत प्रेत बुरी शक्तियाँ, जादू टोना, तंत्र क्रियाओं से बचाने में भी रुद्राक्ष के समान कोई अन्य वस्तु नहीं है। आपके अधिकांश तांत्रिकों के हाथ या गले में रुद्राक्ष अवश्य देखा होगा आपने। दरअसल वे जो साधना सिद्धियाँ करते हैं उनमें उन्हें जान का खतरा भी होता है। रुद्राक्ष धारण कर लेने से बुरी शक्तियाँ हमें हानि नहीं पहुँचा पाती। यदि आपका भी कोई ऐसा काम हो जिससे आपको रात बेरात या कहीं बाहर आना जाना हो तो रुद्राक्ष ज़रूर धारण करें। ऐसा करना आपके लिए लाभदायक हो।
रुद्राक्ष धारण करने से भगवान शिव और माँ पार्वती जी की हमें कृपा मिलती है। कहा जाता है प्रेम संबंधों में जो आपके तालमेल खराब चल रहे हैं वो तालमेल सही होने लगते हैं, दाम्पत्य जीवन सुखमय होने लगता है। ये इस बात का प्रतीक माना जाता है कि आपके दाम्पत्य जीवन में सुख, समृद्धि और खुशियाँ लेके आता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।